दोस्तों, अगर आप भी एक बिगनर और एक स्ट्रगलिंग यूट्यूबर हैं या अभी आप 2022 में अपना कोई नया यूट्यूब चैनल ओपन करने की फिराक में हैं या नया यूट्यूब चैनल ओपन करने की सोच रहे हैं, तो आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा मददगार साबित होने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आप लोगों को कुछ ऐसी पाँच छः टिप्स बताने वाला हूं जिससे आप अपने चैनल को 2022 में बहुत ही अच्छे तरीके से ग्रो कर सकेंगे। तो दोस्तों चलिए वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए और जानते हैं कि वो पांचों टिप्स कौन सी हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख रहे हैं a1 technology, आइए कुछ नया जानते हैं। दोस्तों अगर आप भी एक सक्सेसफुल यूट्यूबर बनना चाह रहे हैं 2022 में, तो जो मैं ये टिप्स बताने वाला हूं इन टिप्स को आपको अपने चैनल पर इंप्लीमेंट जरूर करना है। लेकिन इन टिप्स को शुरू करने से पहले मैं आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट ये करना चाहूंगा कि वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे दी गई बेल आइकन को प्रेस करके उसको ऑल पर जरूर क्लिक कर लीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों शुरू करते हैं अपनी पहली टिप से। तो जो टिप नंबर वन है वो ये है कि जब भी आपका चैनल नया है या आपके चैनल पर अभी तक पाँच सौ सब्सक्राइबर्स कंप्लीट नहीं हुए हैं या हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट नहीं हुए हैं, तो आपको अपने चैनल पर लॉन्गर वीडियोस ही अपलोड करनी चाहिए, लॉन्गर वीडियोस ही आपको पोस्ट करनी चाहिए। जी हाँ, लॉन्गर वीडियोस पोस्ट करने से आपको क्या फायदा होगा, वो ये होगा कि आप जब भी लंबी वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड करेंगे तो उस वीडियो से आपके चैनल पर अच्छा खासा वॉच टाइम आएगा, अच्छा खासा इंगेजमेंट वो क्रिएट करेगी आपकी वीडियो और अच्छा खासा आपके चैनल पर ऑडियंस अटेंशन भी आएगा। ऑडियंस अटेंशन की तरफ आपको थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देना है। अगर आपका ऑडियंस अटेंशन कम हो रहा है तो आप छोटी वीडियो अपलोड करें, लेकिन अगर आपके चैनल पर ऑडियंस अटेंशन ठीक आ रहा है तो आप हमेशा लंबी वीडियोस ही अपलोड करें। लेकिन लंबी वीडियो अपलोड करने का मतलब ये नहीं है कि आप अनायास ही कुछ भी बोलते चले जा रहे हैं, टॉपिक को बेवजह ही खींचते चले जा रहे हैं, आपका व्यूअर इरिटेट होता चला जाएगा। इस वजह से आप जब भी वीडियो क्रिएट करें तो वीडियो को जितनी लेंथ की आवश्यकता है उतने लेंथ की ही वीडियो को रखें। अगर आपको लगता है कि आपकी वीडियो आठ मिनट तक की सफिशिएंट है तो आप आठ मिनट तक की ही वीडियो बनाएं। अगर आपको लगता है कि आपकी वीडियो पाँच मिनट तक या छः मिनट तक की सफिशिएंट है तो आप पाँच या छः मिनट तक की ही वीडियो बनाएं। लेकिन कोशिश ये करें कि आपकी वीडियो पाँच मिनट से कम की ना हो जब आप शुरुआती दौर में हो। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं अपनी दूसरी टिप की ओर। तो दोस्तों जो टिप नंबर टू है वो ये है कि जब भी आप कोई वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करते हैं तो वीडियो अपलोड करने के बाद आपको एक सबसे बड़ी समस्या का सामना करना पड़ता है, वो ये कि अब आप अपनी वीडियो का टाइटल क्या रखें। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब भी आप इस समस्या से ग्रस्त हो जाएं तो आपको सिर्फ एक सिंपल सा काम यह करना है कि जिस भी टॉपिक पर आपने वीडियो क्रिएट किया है तो उस टॉपिक पर youtube पर हजारों और लाखों की तादाद में पहले से ही वीडियो मौजूद होती हैं। तो आपको क्या करना है कि आपको जाना है youtube पर, उसको अपने टाइटल को सर्च करना है, अपने टॉपिक को सर्च करना है और जिस भी पॉपुलर क्रिएटर की वीडियो वहां पर रैंक कर रही हो नंबर वन पे या नंबर टू पर, उसके टाइटल को कॉपी कर लेना है या उसको मैनुअली अपने वीडियो के टाइटल में लिख देना है, मेंशन कर देना है। ठीक है, मेरा कहने का मतलब यह है कि जो वीडियो पहले से रैंक कर रही है जिस टाइटल पर, उसी टाइटल को अगर आप भी अपने टॉपिक में डालेंगे तो आपकी भी वीडियो रैंक करेगी और बहुत ज्यादा संभावना होती है, बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं कि आपकी वीडियो भी अच्छे तरीके से रैंक कर जाए। तो आपको इस टिप को भी अच्छे तरीके से फॉलो करना है। बात करते हैं थर्ड टिप की। तो दोस्तों जब भी आप अपने चैनल के शुरुआती दौर में रहें तो आपको दो चीजों का खास तौर पर ध्यान रखना है कि आपको हमेशा ट्रेंडिंग और सर्चेबल टॉपिक्स पर ही काम करना है। अब ये दोनों टॉपिक्स आपको कैसे मिलेंगे, एक बात को आप समझ करके चलिए कि साल में तीन सौ दिन होते हैं तो तीन सौ पैंसठ दिनों में पूरे साल भर ट्रेंडिंग टॉपिक्स आपको नहीं मिलेंगे, मतलब कि तीन सौ पैंसठ आपको ट्रेंडिंग टॉपिक्स तो नहीं मिलेंगे, ठीक है। ट्रेंडिंग टॉपिक्स आपको साल भर में दो, चार, पाँच, छः ही मिलेंगे, ठीक, लेकिन आपको सर्चेबल टॉपिक्स जरूर मिलेंगे। और जितने भी ट्रेंडिंग टॉपिक्स आपको मिलते हैं, पाँच मिले या छः मिले साल भर में, आपको सभी ट्रेंडिंग टॉपिक्स पर काम करना है, वीडियोस बनानी है, चाहे आपका किसी भी कैटेगरी से रिलेटेड चैनल हो, चाहे आपका एजुकेशन का चैनल हो, चाहे आपका कुकिंग का चैनल हो, चाहे आपका टेक का चैनल हो, चाहे आपका गेमिंग का चैनल हो। अगर ट्रेंडिंग टॉपिक कोई youtube पर चल रहा है तो उस टॉपिक पर आपको उस कीवर्ड को लेकर के आपको वीडियो जरूर क्रिएट करनी है। और आपने चाहे जो भी वीडियो क्रिएट करी हो, लेकिन वो कीवर्ड आपके टाइटल या डिस्क्रिप्शन में जरूर आना चाहिए, ठीक है दोस्तों। आपको समझ में आ रहा होगा जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं। और साथ ही साथ मैं आपको बताऊं कि आपका जिस भी कैटेगरी का चैनल है, हर कैटेगरी में कहीं ना कहीं कोई ना कोई सर्चेबल टॉपिक जरूर होता है, चाहे आपका गेमिंग का चैनल हो, चाहे कुकिंग का चैनल हो, चाहे व्लॉगिंग का चैनल हो, चाहे टेक का हो, चाहे पार्लर हो, चाहे फैशन हो, चाहे किसी भी कैटेगरी का चैनल हो, आपका सभी कैटेगरी के चैनल्स में आपको सर्चेबल टॉपिक्स मिल जाएंगे। बस आपको ढूंढना है, और ढूंढेंगे कैसे उसका भी मैं आपको एक तरीका बता देता हूं। देखिए, जब कोई भी क्रिएटर नया नया चैनल ओपन करता है तो हर क्रिएटर के पास दो, चार, पांच, दस, पंद्रह, बीस वीडियोज होती हैं, वो उस पर वीडियोज बना लेता है, ठीक है। लेकिन उसके बाद वो खाली हो जाता है, उसको समझ में नहीं आता कि मैं कहां से वीडियोस बनाऊं, कौन से टॉपिक्स पे वीडियो बनाऊं, कौन से कंटेंट पर वीडियो बनाऊं। तब वो क्या करता है कि कंटेंट खोजना स्टार्ट कर देता है। तो ये समझ करके चलिए, जिस भी टॉपिक को आप सर्च कर रहे हैं वो सर्चेबल टॉपिक है, क्योंकि अगर आप उस टॉपिक को सर्च कर रहे हैं तो आप जैसे बहुत से लोग उस टॉपिक को जरूर सर्च कर रहे होंगे, तो आप उसी टॉपिक पर वीडियो बनाते चले जाइए। और हमेशा सर्चेबल और ट्रेंडिंग दोनों चीजों को लेकर के अपने चैनल पर चलिए और आपका चैनल तेजी से ग्रो होता चला जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों चौथी टिप की ओर। तो जो फोर्थ टिप है वो ये कहती है कि जब भी आप अपने चैनल के शुरुआती दौर में होते हैं, आपका चैनल नया होता है, आप बिगनर होते हैं, आप स्ट्रगलर होते हैं, तो आपको हमेशा इंगेजमेंट क्रिएट करना आना चाहिए। अब आप इंगेजमेंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं वो मैं आपको सिखाता हूं और बताता हूं। जब आपका चैनल नया है तो आपको ये कोशिश करना है कि आप बहुत सारे चैनल्स को, अपने कैटेगरी से रिलेटेड चैनल्स को देखें, उन पर एक नज़र जरूर बना करके रखें, हो सके तो उनको सब्सक्राइब भी करके रखें, और जब भी उनकी कोई नई वीडियो आ रही है तो उनकी वीडियो को जाएं, वॉच करें, ऑनेस्टली वॉच करें और उन पर उनकी वीडियो में एक ऑनेस्ट कमेंट करें, ठीक है, ताकि जो होस्ट है, सामने वाला जो चैनल है, चैनल का होस्ट है, उसको ये समझ में आना चाहिए कि आपने उसकी वीडियो को बड़ी ही ईमानदारी के साथ और बड़ी ही शिद्दत के साथ देखा है, तब जा करके आपने उसके वीडियो पर कमेंट किया है। आपको इस तरीके से कभी भी कमेंट नहीं करना है कि डन दो डन लो, या मैंने आपके चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है, आप भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, या आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, आपको और कोई दिक्कत हो तो आप मुझे बताइएगा, Instagram पर बताइएगा, ये वो, इस टाइप के आपको कमेंट्स नहीं करना है। आपको जो भी कमेंट करना है वो जेन्युइन कमेंट करना है, वीडियो से रिलेटेड कमेंट्स करने हैं, ठीक है, ताकि सामने वाला जो होस्ट है, सामने वाला जो चैनल है, उसको समझ में आना चाहिए कि आपने उसकी वीडियो को देखा है ऑनेस्टली और उस पर ऑनेस्ट कमेंट किया है। तो इससे आपको दो फायदे होंगे। पहला फायदा यह होगा कि आपके चैनल का प्रमोशन होगा, आपके चैनल की एडवर्टीजमेंट होगी। अब आप लोग चौंक रहे होंगे कि अरे मेरे चैनल का प्रमोशन कैसे हो जाएगा किसी के वीडियो में कमेंट करने से। तो दोस्तों जब आप अपने कैटेगरी के छोटे छोटे चैनल्स के पास जा करके उनके वीडियोस को देख करके उनके वीडियो में कमेंट करेंगे तो आपका कमेंट जा रहा है, आपके चैनल का नाम जा रहा है, तो बहुत सारे लोग उसमें आएंगे, उसको देखेंगे कि आपने बहुत अच्छा कमेंट किया, आपने एकदम ऑनेस्ट रिव्यू किया है, ऑनेस्ट कमेंट किया है, तो वो लोग आपके चैनल पर स्विच करेंगे, आपके चैनल को देखेंगे। अगर आपके चैनल पर अच्छा कंटेंट होगा, अच्छी वीडियोस आपने बनाई होंगी, तो आपके चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लेंगे बिना कुछ सोचे बिना कुछ समझे। तो इससे आपको दो ये फायदे मिलेंगे। तो दोस्तों आपको एंगेजमेंट क्रिएट करना भी बहुत जरूरी है जब आपका चैनल नया होता है। बढ़ते हैं अपनी पांचवी टिप की ओर। तो दोस्तों जो पांचवी टिप है वो ये कहती है कि आपको अपने चैनल पर हमेशा एक निश पर काम करना है, आपको मल्टीपल निशेस पर काम नहीं करना है। मतलब कि मिक्स्ड कंटेंट आपको अपने चैनल पर नहीं डालना है। बहुत से चैनल्स को मैंने देखा है कि टेक का चैनल है तो उस पर टेलीकॉम की भी वीडियोज़ पड़ी हुई हैं, उस पर गेमिंग की भी वीडियोज़ पड़ी हैं, कभी कभी उस पर व्लॉग्स भी डाल दे रहे हैं, कभी कभी खाना पकाना भी सिखा दे रहे हैं। तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है। अगर आपका कुकिंग का चैनल है तो आप उसमें सिर्फ कुकिंग ही दिखाइए, अगर आपका व्लॉग का चैनल है तो उसमें आप सिर्फ व्लॉगिंग ही करिए, अगर आपका टेक का चैनल है तो आप उसमें सिर्फ टेक की वीडियोज ही डालिए। आपको अपने चैनल की निश को मेंटेन करके चलना है। जिस भी निश पर, जिस भी टॉपिक पर आप काम कर रहे हैं उसी टॉपिक या उसी निश से रिलेटेड आपके चैनल पर वीडियोज होनी चाहिए। आपके चैनल पर मिक्स्ड कंटेंट नहीं होना चाहिए। दोस्तों बढ़ते हैं अपनी last but not the least sixth tip की ओर। लेकिन सिक्स्थ टिप को बताने से पहले यहां तक अगर आपको वीडियो जरा से भी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही दी गई बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। चलिए बात करते हैं अपनी छठी टिप की। तो दोस्तों जो छठी टिप है, सिक्स्थ टिप है, वो ये कहती है कि जब भी आप अपने चैनल की बिगनिंग स्टेज पर होते हैं, जब भी आप अपने चैनल के स्ट्रगलिंग मोड पर होते हैं, तो आपको क्या करना है, आपको अपने कैटेगरी से रिलेटेड चैनल्स के साथ बहुत सारा कोलैबोरेशन करना है। जी हां दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने। जितने भी छोटे छोटे चैनल्स होते हैं, जो न्यूली स्टार्टेड चैनल्स होते हैं, उनके साथ आपको कोलैबोरेट करना है। कोलैबोरेशन से क्या होता है कि जब आप किसी के साथ कोलैबोरेट करते हैं तो एक वीडियो आपके चैनल पर अपलोड होती है और एक वीडियो सामने वाले के चैनल पर अपलोड होती है। उससे क्या होता है कि जो आपके व्यूअर्स हैं वो सामने वाले के चैनल को जाकर के विजिट करते हैं, अगर उनका कंटेंट अच्छा लगता है तो उसको सब्सक्राइब करते हैं। जो सामने वाले चैनल्स के विजिटर्स होते हैं, जो व्यूअर्स होते हैं, वो आपके चैनल पर आते हैं, अगर आपका कंटेंट अच्छा होता है तो आपके चैनल को फ्री में ही सब्सक्राइब कर लेते हैं। इसी के साथ साथ मैं आपको यह भी बताना चाहता हूं कि जितने भी चैनल्स हैं जो मेरे साथ कोलैबोरेट करना चाह रहे हैं, फ्री है, पूरी तरीके से आप इत्मीनान से आकर के मेरे साथ कोलैबोरेशन कर सकते हैं, इसमें किसी प्रकार का कोई भी चार्ज नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप लोगों को पूरी पसंद आ गई होगी। वीडियो से आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आप अपने नए चैनल को कैसे ग्रो कर सकते हैं। और अगर आप एक नया चैनल ओपन करने की कोशिश कर रहे हैं, सोच रहे हैं, तो इन सभी टिप्स को आप अपने चैनल पर फॉलो जरूर करिएगा। दोस्तों मैं वीडियो को यहीं पर एंड करना चाहूंगा। आज के बस इतना ही। उम्मीद करता हूं वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और नीचे कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स और व्यूज जरूर ड्रॉप कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, take care, love you all, thank you.